IPL 2019 की निलामी में तमिलनाडू के वरुन चक्रवर्ती को 8 करोन 40 लाख में पंजाब ने अपने साथ जोड सभी को चौका दिया है वरुन इस से पहले तमिलनाडू प्रीमियर लीग में खेल चुके हैं वहीं विजे हजारे ट्राफी 2018 में सबसे ज़्यादा विकेट चटकाने के मामले में नमबर दो पर रहे थे वरुन ने इस दोरान 22 विकेट चटकाए आपको ये जानकर हैरानी होगी कि वरुन दो साल बतौर आर्किटेक्ट भी काम कर चुके हैं वरुन ने स्कूल में किर्किट खेलना सुरू किया था लेकिन पडाही में बाधा के चलते उन्होंने बारवी क्लास में से छोड़ दिया वरुन ने इसके बाद आर्किटेक्टर का कुर्स किया और फर्म में दो वरस तक काम का अनवब भी उनके पास है जब वरुन को एहसास हुआ कि वह किर्किट से ज़्यादा दूर नहीं रह सकते तो 25 साल की उमर में उन्होंने फिर से मैदान पर बापसी करने की सोची उस वक्त वरुन का किसी खिलाडी से संपर्क नहीं था वह किर्किट अकादमी गए जहां पर सिर्फ अंडर 20 के खिलाडीयों को ही लिया जाता था वरुन ने हार नहीं मानी और चैन के लिए अकसर अपना नाम दर्ज करवाते रहे उन्हें TNPL में चुना गया जहां उनका प्रदसन सांदार्रा यहां से वरुन लगातार प्रदसन में निखार लाते गए और आखिरकार IPL में उन पर पंजाब ने भरोसा जताया